Hello and welcome to reachUPSC. reachUPSC में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त, host, educator, mentor Sanghi sir. आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। No matter how much I thank you, it is not enough. I am poured with messages, testimonials from all you wonderful people. आप सभी लोगों का प्यार जो है मुझे मिल रहा है और मैं, मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप लोग वीडियो तो देखते हैं लेकिन आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। Do subscribe the channel and also press the bell icon ताकि जब मैं वीडियो डालूं तो आपको अपडेट मिले। नहीं तो आप बोलते रहते हो कि सर आपने कब डाला, हमें अपडेट नहीं मिला, कल ये सीरीज आई थी, परसों वो वीडियो आया था, हमें बाद में पता चला, क्योंकि आपने बेल आइकन नहीं दबाया है। So do subscribe to the channel, अभी इसी वक्त सब्सक्राइब करें और उसके साथ साथ बेल आइकन दबाएं। और एक चीज और, हमारे वीडियोस की इस प्लेलिस्ट को, ramesh singh की प्लेलिस्ट को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको एक ऑर्डर में सारे वीडियोस मिले। कुछ स्टूडेंट्स कंफ्यूज्ड हैं कि सर प्लेलिस्ट नहीं है, लेकिन मैं आपको बता दूं प्लेलिस्ट है। अभी तक पांच छह वीडियोस अपलोड हो चुके हैं जिसको आपको रेफर करना है। तो हमने लेक्चर सीरीज स्टार्ट करी है। हमने पिछले वीडियो में ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट तक कवर करा था। अब हम स्टार्ट कर रहे हैं ग्रॉस नेशनल हैप्पीनेस से। जब हम लोग बात करते हैं ग्रॉस नेशनल हैप्पीनेस की, ये स्पेसिफिकली ह्यूमन डेवलपमेंट का एक एंगल है जो कि डेवलपमेंट के दायरे में आता है। मैंने कई बार आपको बताया है, पिछले वीडियो में हमने बहुत बार इस पे चर्चा करी थी कि डेवलपमेंट यानी विकास सिर्फ और सिर्फ इनकम ग्रोथ के बेसिस पे नहीं होता। इनकम ग्रोथ के सिवा बहुत सारी चीजें होती हैं जिसके जरिए विकास होता है, डेवलपमेंट होती है। और उसमें से एक बहुत जरूरी चीज या बहुत जरूरी फैक्टर, पैरामीटर जो कि निकाला गया है, जिसको हमने डेवलप किया है या जिसको समझा है, वो है हैप्पीनेस। तो हैप्पीनेस को मद्देनजर रखते हुए एक ऐसा इंडेक्स बनाया गया है जिसे कहा जाता है ग्रॉस नेशनल हैप्पीनेस। एक बहुत छोटा सा प्यारा सा देश है जिसका नाम है भूटान। उस देश ने यह समझा कि नेशनल इनकम यानी जीडीपी को ग्रो करने से ज-, से उतना ही इंपॉर्टेंट, अगर उससे ज्यादा नहीं, if not more then equally important is to जज how happy is my country. कितने खुश लोग हैं हमारे देश में, यह चीज बहुत जरूरी है जानना या अप्लाई करना। इस वजह से ग्रॉस नेशनल हैप्पीनेस को कैलकुलेट किया जाता है। तो आइए देखते हैं, Bhutan, a small kingdom, had been able to define development in its own way. और ये जो डेवलपमेंट है उन्होंने सोचा कि ग्रॉस नेशनल हैप्पीनेस के जरिए बनाया जाएगा और इसमें सिर्फ और सिर्फ पैसा या मटेरियल एस्पेक्ट्स नहीं होंगे, इसमें नॉन मटेरियल एस्पेक्ट्स यानी कि कुछ इनटैंजिबल चीजें भी होंगी जिसके जरिए हैप्पीनेस को जज किया जा सकता है, जिसके जरिए हैप्पीनेस को समझा जा सकता है। तो कौन-कौन से फैक्टर्स हैं, क्या-क्या चीजें हैं, आइए देखते हैं, समझते हैं, इसको अप्लाई करते हैं as to what all things are constituted under happiness. तो जब मैं इस चीज की बात करता हूं, जब मैं इस चीज को अप्लाई करता हूं, इसमें क्या-क्या आता है, what is included as a part of happiness, ये आपको बताते हैं।
देखिए, किसी भी देश के लिए, जैसे भारत के लिए भी हम बात करते हैं अपनी संस्कृति की, बात करते हैं ना हमारी संस्कृति, हमारा भारत, हमारा इतिहास, तो वो एक सेंस ऑफ प्राइड है, उससे हमें खुशी मिलती है। We derive happiness from it. हर देश करता है और करना भी चाहिए। तो जो फैक्टर डिपेंड करता है वो है कल्चर। बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमारा कल्चर हमें फॉलो करने को मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। क्या हमारा कल्चर डिप्लीट होता जा रहा है या एक्चुअली में एग्जिस्ट करता है, ये बहुत जरूरी चीज है। So culture is a very important part of happiness. उसके साथ साथ क्लीनलीनेस। देखिए, ये चीज ना अंडररेटेड है और ये चीज मटेरियल बेनिफिट से, पैसों से पता नहीं चलती। जैसे कि cleanliness in terms of air, clean air, clean water, clean environment, this is highly important. अब ये अंडररेटेड चीजें हैं, ये चीजों की वैल्यू हमें तब पता चलती है जब गंदा पानी पीने को मिलता है, या आप ये वो कंटामिनेटेड वाटर पीने को मिलता है, या कंटामिनेटेड एयर हम ब्रीथ करते हैं। स्पेशली हम दिल्ली एनसीआर में रहने वाले, आप ये देखिए इतनी पोल्यूटेड एयर हम ब्रीथ करते हैं कि कॉन्स्टेंटली कोई ना कोई जो है वो <clears throat> एस्थमा, खांसी, जुकाम, इन चीजों से सफर करता रहता है। जो बच्चे पैदा होते हैं वो बच्चे शुरू डे वन से नेबुलाइजर में होते हैं। मैं इसलिए कह रहा हूं, मेरा बेटा है दस महीने का है, ग्यारह महीने का होने वाला है, और वो डे वन से नेबुलाइजर पे है, क्योंकि कभी जुकाम होता है, कभी खांसी होती है। अब बच्चे जो पैदा हो रहे हैं आज की डेट में, बताइए, वो they are going through this, baby, small babies, ten month old baby, अपना फर्स्ट हैंड एग्जांपल दे रहा हूं। तो मुझे वैल्यू क्लीनलीनेस की अब समझ में आई है। Now I understood the value of cleanliness. तो अनक्लीन एयर और contaminated air is not giving me happiness, तो मेरी खुशी का ये जरिया नहीं है। आप समझ रहे हैं? तो जब हम कल्चर की बात करें या क्लीनलीनेस की बात करें, ये हमें हैप्पीनेस देती है। उसके बाद आता है गुड गवर्नेंस। गुड गवर्नेंस जो है उसका नेशनल इनकम से कोई रिलेशन नहीं है। It has nothing got to do with national income. National income ज्यादा हो सकती है आपकी, चाइना की बहुत ज्यादा है, लेकिन गवर्नेंस अच्छी नहीं है, या एटलीस्ट डिक्टेटरशिप है, तो लोग ज्यादा खुश नहीं है वहां के, वहां की, वहां के चाल चलन से, वहां की गवर्नेंस से, एडमिनिस्ट्रेशन से। और ऐसे कई सारे देश हैं, नॉर्थ कोरिया भी एक ऐसा देश है, कई सारे देश हैं जहां पे गवर्नेंस अच्छी नहीं है लेकिन जिसकी ग्रोथ और नेशनल इनकम बहुत अच्छी है। तो ये ऐसे कुछ फैक्टर्स हैं जिस जो हमारी खुशी के बेसिस पे आते हैं या हमारी खुशी के बेसिस पे फिगर आउट करे जाते हैं, और ये सारे फैक्टर्स भूटान द्वारा फिगर आउट किए गए हैं। They have been figured out by a country like Bhutan. और इसके बेसिस पे उन्होंने डिसाइड ये करा है कि वो कैलकुलेट करेगा और बताएगा कि किस तरीके से ग्रॉस नेशनल हैप्पीनेस होनी चाहिए। तो आप यहां पे देख सकते हैं, you can have a look over here. Bhutan has been following the GNH since 1972 और कौन से पैरामीटर्स हैं? रियल पर कैपिटा इनकम। ये तो पर कैपिटा इनकम है और ये आपका नॉर्मल जीडीपी का ही कॉन्सेप्ट है, लेकिन सिर्फ ये कॉन्सेप्ट नहीं है। पैरामीटर्स में कई चीजें और हैं, जैसे कि गवर्नेंस कितनी अच्छी है, लोग गवर्नेंस से खुश है या नहीं है, क्या लोग त्रस्त हैं, क्या करप्शन से लोग परेशान हैं, क्या मैल एडमिनिस्ट्रेशन से लोग परेशान हैं, गुड गवर्नेंस। उसके बाद आता है environmental protection, clean air, clean water, आपका कितना जो वातावरण है वो प्रदूषित है या साफ है। कल्चरल प्रमोशन, भूटान के लिए, देखिए भारत के लिए भी बहुत जरूरी है कि हम अपना कल्चर प्रिजर्व करें, उनके लिए भी जरूरी है। बुद्धिस्ट मंक्स हैं और बुद्धिज्म को फॉलो करते हैं। Inculcation of ethical and spiritual values, ये सारी चीजें होती हैं। Without progress may become curse rather than a blessing. तो ये ब्लेसिंग होनी चाहिए, कर्स नहीं होना चाहिए। इस वजह से ग्रॉस नेशनल हैप्पीनेस को कैलकुलेट करा जाता है और इसी जरिए इस कॉन्सेप्ट को अप्लाई किया गया पूरी दुनिया में। बताइए, एक देश ने पूरी दुनिया को इन्फ्लुएंस करा कि भाई थोड़ा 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 ठहरिए जनाब, खुशी ढूंढना सीखिए, हमेशा जद्दोजहद में लगे रहोगे, पैसा, मटेरियल चीज, ये भी चाहिए वो भी चाहिए, थोड़ा तो सुख ढूंढिए, थोड़ी तो खुशी ढूंढिए, वो ग्रॉस नेशनल हैप्पीनेस में आती है। So at the level of real per capita income, GNH and the HDI are same. Per capita income यानी इनकम की बात हो रही है, लेकिन इनकम के सिवा जो और फैक्टर्स जो हमने यहां पढ़े, इसकी बात जीएनआई नेशनल इनकम में नहीं होती, जीएनएच में होती है। HDI is silent on the issue of good governance. World Bank enforced it upon the member states की गुड गवर्नेंस भी होना चाहिए और एनवायरनमेंट जो है वो भी इसमें आना चाहिए। तो जब हम लोग जीएनएच और एचडीआई की बात करते हैं, ग्रॉस नेशनल हैप्पीनेस और ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जो हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था, तो इसमें प्रोमिनेंटली जो बेसिक डिफरेंस आता है वो एथिकल एंड स्पिरिचुअल एस्पेक्ट है, जो कि जीएनएच में आता है और एचडीआई में नहीं आता। तो इस वजह से ये डिफरेंस जो है ये लाया गया है। The, an impartial analysis sufficiently suggests that material achievements are unable to deliver us happiness devoid of some ethics at its base, and ethics are rooted in the religious and spiritual text. तो religious text, spiritual text, basically religious और spiritual text का मतलब होता है कल्चर। तो कल्चर को आप लेकर आ रहे हो, जब तक वो कल्चर आप प्रॉपरली फॉलो नहीं करोगे तब तक आप जीएनएच के बेसिस पे आगे नहीं बढ़ पाओगे या जीएनएच पे आपकी हैप्पीनेस पूरी तरीके से नहीं होगी। But the new world is guided by its own scientific and secular interpretation of life, and the world has always been suspicious about recognizing spiritual factor in human life. कि स्पिरिचुअल फैक्टर जो है वो क्या होना चाहिए, वो हर कंट्री जो है अपने हिसाब से जज करती है, अपने हिसाब से वेरी करती है, इट वेरीज अकॉर्डिंगली। तो जब हम हैप्पीनेस की बात करते हैं तो उसमें स्पिरिचुअल एंड एथिकल कॉन्सेप्ट आता है जो कि एचडीआई ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में नहीं आता। और ऐसा मानना है बहुत मनोवैज्ञानिक लोगों का या वैज्ञानिक इंटेलेक्चुअल्स का यह मानना है कि अगर हम ये चीज फॉलो करते हैं तो स्पिरिचुअल और एथिकल टेक्स्ट को भी फॉलो करना चाहिए। लेकिन आजकल के जमाने में, मॉडर्न जमाने में क्या चीज बात होती है कि स्पिरिचुअल और एथिकल टेक्स्ट जो है अपने इंटरप्रिटेशन के ऊपर बेस्ड है। इस वजह से अगर हम हैप्पीनेस को रिलेट करें क्लीनलीनेस से, तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स लाए गए थे। सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशन नेटवर्क जो कि एक यूएन की बॉडी है, वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट पब्लिश करती है, इसको डब्ल्यूएचआर भी कहा जाता है। तो इसके क्या-क्या पैरामीटर्स हैं, मतलब हैप्पीनेस रिपोर्ट को किस तरीके से आप मानते हो कि ये देश हैप्पी है या नहीं है, आइए देखते हैं। जीडीपी तो है, देखिए है ही, नेशनल इनकम तो है, परचेजिंग पावर पैरिटी जो मैंने लास्ट क्लास में समझाया था, social support, social support provided by the government, सरकारें जो है अपने देशवासियों को, अपने नागरिकों को क्या किसी तरह का सोशल सपोर्ट, सोशल सपोर्ट आर्थिक तौर पे, सोशल सपोर्ट जैसे रिटायर्ड लोगों को आर्थिक तौर पे, इकोनॉमिक तौर पे सपोर्ट करना, फाइनेंशियली सपोर्ट करना, हेल्थ के तौर पे लोगों को सपोर्ट करना, उनका डेंटल ट्रीटमेंट, उनका मेडिकल ट्रीटमेंट, उनका डायग्नोस्टिक ट्रीटमेंट, उनका, आ, आ, उनका दवाइयों के द्वारा ट्रीटमेंट, ये सारा का सारा ट्रीटमेंट किस तरीके से किया जा रहा है। Healthy life expectancy at birth, ये प्रॉपर वैक्सीनेशन से, इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी से और अवेयरनेस से होगा। Freedom to make life choices बहुत जरूरी है। आपकी क्या आप डेमोक्रेटिकली चीजें फॉलो करते हो, नहीं करते हो। जेनरोसिटी, कितनी जेनरस है आपकी सरकार, कितनी फॉरगिविंग है। और परसेप्शन ऑफ करप्शन, करप्शन एक बहुत बड़ा फैक्टर है जो आपकी देश, आपके देश में हैप्पीनेस डिटरमिन करता है। अगर आपको हमेशा यही होगा कि यार पैसे खा के ही काम होना है, तो आपको पता है काम कैसे करवाना है, लेकिन वो आपको ज्यादा खुशी नहीं देगा। It will not give you happiness. In fact आपका जो आ, आ, स्वभाव है वो लीनियंट हो जाएगा कि पैसे देके चलता है काम, और दूसरी चीज आपको अंदर से रिस्पेक्ट नहीं आएगी उसके लिए, you will not respect the other person. तो यूएन की जो बॉडी है एसडीएसएन, उसके द्वारा पब्लिश करी गई वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 की, 2024 की रिपोर्ट अभी तक नहीं आई है। तो मेरा आप सबसे यही कहना है कि जब वो रिपोर्ट आएगी तो आप इसे अपडेट करिएगा। अभी जिस वक्त ये लेक्चर रिकॉर्ड हो रहा है, एज वी स्पीक, वो रिपोर्ट नहीं आई है। तो भारत की रैंकिंग वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 के अनुसार 126 नंबर, 126 पोजीशन पे आती है। और पहले नंबर पे आता है स्कैंडिनेवियन देश फिनलैंड, फिनलैंड, डेनमार्क, आइसलैंड, उसके बाद इजराइल। तो ये जो है कुछ आपके दो पहले दो जो है स्कैंडिनेवियन कंट्रीज है, नॉर्डिक कंट्रीज है पहली तीन, इजराइल हुआ, फिर नेदरलैंड, स्वीडन, मतलब मोस्टली यूरोपियन कंट्रीज है। बहुत साफ वातावरण है यूरोपियन कंट्रीज का। और 126वें नंबर पे भारत है। तो पिछले साल यानी 2022 में भारत की पोजीशन जो है वो 136 थी और एक साल में भारत 10 रैंक्स ऊपर आया है।
146 देशों में भारत की रैंकिंग जो है वो 126वें नंबर पे है। और भारत के जो पड़ोसी मुल्क हैं, नेपाल की रैंकिंग है एटी फिफ्थ, बांग्लादेश की रैंकिंग है 99, चाइना की रैंकिंग है 82, भूटान को लिस्ट में इंक्लूड नहीं करा गया है, भूटान मेरे ख्याल से तो हैप्पीएस्ट ही होगा। तो ब्रिक्स कंट्रीज की आप देखें, ब्राजील की 34 है, चाइना की 82 है, रशिया की 75 है, साउथ अफ्रीका की अननोन है, लेकिन ब्रिक्स कंट्रीज की रैंकिंग भी भारत से ऊपर है। उसके सिवा जो रिपोर्ट्स की हाईलाइट है वो ये है कि आप कितना <clears throat> अजनबी लोगों की आप मदद करते हैं, वॉलंटियर और डोनेशंस कितना करते हैं। Was strongly up in every part of world among 25% above the pre-pandemic prevalence, कि आपने लोगों की हेल्प करी आके सामने पैंडेमिक में, ये चीज इंसानियत दिखाता है, मानवता दिखाता है। उसके सिवा रिपोर्ट में कई चीजें थी। Life satisfaction has fallen while for those over 60 it has risen. 60 साल के ऊपर के लोग जो है वो लाइफ एक्सपेक्टेंसी ज्यादा रख रहे हैं, जो यंग लोग हैं, क्योंकि कोविड में देखिए नेगेटिविटी हुई थी, इसमें लोगों की भी गलती नहीं है, लोगों को लगने लगा कि भाई पता नहीं जिंदा रहेंगे नहीं रहेंगे, तो ये एक चीज है। दूसरी चीज है चिंता। एक जनरेशन जो आज की डेट में जिसको आप जेन जी, ये जेन जीज कहते हो, मिलेनियल्स कहते हो, या जेन जी और मिलेनियल्स के बीच में जो आते हैं, उन लोगों के अंदर एक चिंताजनक एटमॉस्फेयर में वो रहते हैं, वो चिंताओं में डूबे रहते हैं। क्यों डूबे रहते हैं ये उनको भी नहीं पता। जबरदस्ती की चिंता है जो कि उनके दिमाग पे हावी होती है, जिसकी वजह से स्ट्रेस, जिसकी वजह से कॉन्स्टेंटली सोचने की आदत, ओवर थिंकिंग। तभी लोग कहते हैं ज्यादा मत सोचो, दिमाग खराब हो जाएगा, दिमाग का धुआं निकल जाएगा अगर सोचते रहोगे तो। वरी, स्ट्रेस, इसने टेक ओवर कर रखा है इस जनरेशन को। तो मैं आप सबको यह चीज कहना चाहूंगा कि अननेसेसरी जो आप स्ट्रेस लेते हो कि क्या होगा, एग्जाम होगा नहीं होगा, क्वालिफाई करूंगा नहीं करूंगा, जीवन में क्या होगा, ये सब सोचने का कोई फायदा नहीं है। बेटर यह है कि जो टास्क एट हैंड है, जो काम अभी हाथ में है, जो सामने दिख रहा है, उसे आप पूरी शिद्दत के साथ करें। यही भगवत गीता भी सिखाती है कि focus on the task at hand, कि जो आपके पास टास्क अभी है सिर्फ और सिर्फ आप उस पर फोकस करें। तो पैंडेमिक के बाद ये स्ट्रेस लेवल्स और बढ़ गए हैं। क्यों बढ़ गए हैं पता नहीं, क्योंकि अगर आप बच गए हो, अगर आप जीवित हो, तो इसका मतलब आपके ऊपर भगवान का एक वरदान है कि आप जीवित हो। तो एक तरीके से आप इसे नई लाइफ समझें, अपनी लाइफ का 2.0 वर्जन समझें और उसको आप अप्लाई करें। So stress has risen by 8%, जिसका कोई फायदा नहीं है। तो बेटर यह है कि आप चीजों को लेकर आगे बढ़ें और उसी चीज पे बैठे हुए सोचते ना रहें। फिनलैंड, जैसे आपको मैंने बताया, फिनलैंड है, नॉर्वे है, डेनमार्क है, आइसलैंड है, ये जो देश है, फिनलैंड की रैंकिंग टॉप पे रही है पांचवी बार in a row, fifth time in a row. ऐसा क्या है फिनलैंड में जो वो हमेशा, मतलब वहां के लोग हैप्पीएस्ट ही रहते हैं।
ये बहुत अच्छा है जानना। ये अर्बन प्लानिंग में, एथिक्स में जो आपका जीएस फोर है, एथिक्स का पेपर है, उसके सिवा जो आपका <clears throat> जो आपका पेपर है जीएस टू, जीएस वन का सोशल इश्यूज का पेपर है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का पेपर है, एसए का पेपर है, उसमें यह नॉलेज बहुत काम आएगी कि कोई भी कंट्री को हैप्पी कैसे रहते हैं और वहां का मॉडल क्या पूरे दुनिया में रेप्लिकेट नहीं हो सकता। तो देखिए, smart urban planning, urban planning is smart, it is good. Access to green spaces, हरियाली है, मतलब एक क्लीन एनवायरनमेंट है और सुंदर एनवायरनमेंट है, देख के आपका रहने का मन करता है, तो ये स्ट्रेस कम करता है, फिजिकल एक्टिविटी प्रमोट करता है। आपका ऑटोमेटिक एक अच्छे एनवायरनमेंट में जाओगे, अच्छे पार्क में जाओगे, पेड़ पौधे सब लगे होंगे, आपका अपने आप वॉक करने का मन करेगा, तो आप ऑटोमेटिक हेल्दी रहोगे। Effective system of progressive taxation, ये बहुत जरूरी चीज है। प्रोग्रेसिव टैक्सेशन का मतलब है जो जितना प्रोग्रेस करता जाता है उसके ऊपर उतना ही टैक्स लगता जाता है, प्रोग्रेसिव टैक्सेशन। उसके बाद आता है strong health care and education system, goes without saying. In fact इन देशों में तो ऐसा है कि आप हेल्थ केयर पे फोकस, हेल्थ केयर पे सरकार का फोकस है और यहां की जनसंख्या कम है, तो अगर आप बच्चे पैदा करते हो तो आपको इंसेंटिव दिया जाता है, घर दिया जाएगा, गाड़ी दी जाएगी, बहुत सारे बेनिफिट्स दिए जाएंगे। तो उन कंट्रीज में यह भी है, दिस इज द बेनिफिट. और बहुत सीरियसली लॉस को लेते हैं। पिछले साल एक पिक्चर आई थी, रानी मुखर्जी की पिक्चर थी, नॉर्वे, समथिंग ऑफ नॉर्वे, अगर आप वो देखेंगे तो उसमें बच्चों की कस्टडी उससे ले ली होती है। तो they take the laws very seriously, तो विच इज वाई, और प्लस उनकी कंट्री में क्योंकि एज एज करने वाली पॉपुलेशन है तो वो बच्चे पैदा करने वाली फैमिलीज को बहुत सारा इंसेंटिव देते हैं। तो health care system, education system strong होना चाहिए। इस वजह से फिनिश पीपल, यानी कि फिनलैंड के जो लोग हैं, वहां के जो नागरिक हैं, वो बहुत खुश रहते हैं। तो अब थोड़ी फिलोसॉफिकल बात करते हैं कि खुशी क्या है। थोड़ी खुशी ढूंढिए जनाब। गुलजार साहब का शेर है, थोड़ी तो खुशी ढूंढिए जनाब, जदोजहद तो चलती रहेगी, उसका कोई अंत नहीं है। तो जब हम खुशी की बात करते हैं, क्या आप खुश हैं? क्या आप सही तरीके से खुश हैं? ब्रेन टैनो ने क्या कहा था कि जो चीज हम लैक करते हैं, जो चीज हमारे पास नहीं होती है, उस चीज पे हमारा सारा फोकस टिका होता है कि मेरे पास ये चीज नहीं है। लेकिन हम उस प्रोसेस में ये भूल जाते हैं कि हमारे पास क्या-क्या है और हमारे पास किन-किन चीजों का हमारे सर पे वरदान है। तो एक पेन पेपर लेकर अगर आप लिखना शुरू करें कि आपके पास क्या-क्या चीजें हैं, माता-पिता का प्यार है, घर है, खाना है, आपको सोचना नहीं पड़ रहा है कि अगले महीने मेरा खाना कहां से आएगा, मेरे घर का रेंट कैसे जाएगा, तो आप निन्यानवे फीसदी जनसंख्या से बेटर है, यू आर बेटर ऑफ. तो क्या ये खुश होने की बात नहीं है? खुद सोच के देखिए, क्या ये खुश होने की बात नहीं है? क्या आपको इस चीज को लेके खुश नहीं होना चाहिए? तो खुशी ढूंढना सीखिए जनाब, खुशी को ढूंढिए। हैप्पीनेस क्या है? हैप्पीनेस है एक ऐसी एक ऐसी व्यवस्था, एक ऐसा मानसिक तौर पे आपका रियलाइजेशन कि आपको पता है कि मैं बेसिक चीजों में सॉर्टेड हूं और इसके ऊपर तो कोई अंत नहीं है। आप जब जितना ऊपर पहुंचोगे उसके ऊपर आपको फिर कोई दिखेगा, उसके ऊपर आपको फिर कोई दिखेगा, तो कभी हम खुश रह ही नहीं पाएंगे। तो happiness can be defined as an aspiration of every human being and can also measure social progress, कि आपकी जनता कितनी खुश है, सोशल या सोसाइटल प्रोग्रेस जो है यहां पर जाने जाता, जाना जाता है। तो एक तौर पे आपका इमोशन है, वर यू हैप्पी यस्टरडे, क्या आप खुश थे, और दूसरे तौर पे इवैल्यूएशन है, are you happy with your life as a whole, क्या आप अपने जीवन में खुश हैं पूरी तरीके से या नहीं है। तो ये आपका वैल्यू, हम सोचते हैं ना कि हम खुश हैं, हमारे पास सब कुछ है, एक इमोशनल लेवल है कि क्या हम आज खुश हैं, कल मैं बहुत दुखी था यार, कल मेरे पापा ने मुझे डांट दिया, कल दोस्त से मेरी लड़ाई हो गई, कल गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड से लड़ाई हो गई, तो होती है ना कई सारी चीज, इमोशन, वो इमोशन होता है। इवैल्यूएशन की ओवरऑल आप चीजें देखते हो। तो इन सारी की सारी चीजों को वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में इंक्लूड किया गया है। It shows that respondents of the survey, जिन्होंने सर्वे का रिस्पॉन्स दिया, they recognize difference between happiness as an emotion, happiness in the sense of life satisfaction. Life satisfaction, life में सेटिस्फाइड है, इमोशनल लेवल पे शायद खुश ना हो, इमोशनल लेवल पे खुश है, लेकिन लाइफ जो है वो शायद वैसी नहीं है जैसा आप सोच रहे थे। तो इस चीज को लेके यूनाइटेड नेशंस ने कुछ साल पहले, 10-12 साल पहले एक रेजोल्यूशन पास करा, जैसा कि आप देख सकते हैं, मेंबर कंट्रीज को इनवाइट करा to measure happiness of their people. और अप्रैल 2012 में यूएन की हाई लेवल मीटिंग ने हैप्पीनेस और वेलबींग को लेकर एक पूरी मुहिम लॉन्च करी। So at the same time World Happiness Report was published in 2012। और ये चीज किसकी सरपरस्ती में हुआ था? उसी देश ने जिसने इस चीज पे मास्टरी हासिल करी है और जो इस चीज को बहुत सीरियसली लेते हैं, जो 1972 से ये काम कर रहे हैं। तो 40 साल बाद 2012 में मीटिंग हुई और तब से वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट को पब्लिश किया जा रहा है, इट इज बीइंग पब्लिश्ड। तो आज 2024 के जमाने में, 2024 में यदि हमें खुशी को री इमेजिन करना है, if we have to reimagine happiness, how do we do it? हम कैसे उसको री इमेजिन कर सकते हैं कि खुशी क्या है? आर वी हैप्पी और नॉट? कि खुशी है क्या? री इमेजिन हैप्पीनेस। आज की डेट में कॉन्ट्रडिक्शंस बहुत ज्यादा है कि मुझे जो चीज खुशी देती है वो हो सकता है तुझे ना दे, तुझे जो चीज खुशी देती है वो हो सकता है तीसरे को ना दे। तो कॉन्ट्राडिक्टरी रोल है, it is a contradictory. So on one hand world enjoys technologies, technologies हम एंजॉय करते हैं, हमें बहुत खुशी मिलती है, लेकिन टेक्नोलॉजीज का जो नेगेटिव इंपैक्ट है, at the other hand at least 1 billion people are living without food. मतलब आज 100 करोड़ लोगों के पास खाना नहीं है, 700 करोड़ की दुनिया में 100 करोड़ लोगों के पास अगर खाना खाने को नहीं है तो ये टेक्नोलॉजी किस काम की है?
तो कॉन्ट्राडिक्शंस है, मतलब किसी को किसी चीज से खुशी मिलती है और दूसरे के पास रोटी नहीं है खाने को। बताइए ये क्या, ये इनह्यूमन नहीं है? Isn't this inhuman? तो पूरी जो दुनिया की इकोनॉमी है वो नई हाइट्स पे जा रही है of productivity, technology, artificial intelligence, chat GPT, open AI, closed AI, ये जो अब ओला वाले का नया प्लेटफॉर्म क्रुनलिनमिन जो भी है, and organisation advances, yet it is destroying natural environment in the process. जो नेचुरल एनवायरनमेंट है वो हम डिस्ट्रॉय कर रहे हैं at the cost of making more factories, increasing national income. तो ये सारी चीजें जो है कॉन्ट्राडिक्शन, कॉन्ट्राडिक्शन है कि अगर मुझे डेवलपमेंट चाहिए, it is coming at the cost of environment. मेरा एनवायरनमेंट जाएगा तब मुझे जो है डेवलपमेंट मिलेगा, पहली चीज। दूसरी चीज, ऐसी कई सारे एग्जाम्पल है कि हैप्पीनेस का आइडिया हम रीइमेजिन कर रहे हैं। फिर बात आती है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट जो 2012 में आई थी, उसके बाद हर बार जो है रैंकिंग्स होती है। तो उसने यूएस के एग्जांपल्स लिए कि यूएस जो है टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस में बहुत आगे है, टेक्नोलॉजी में, अचीवमेंट्स में, हर चीज में बहुत आगे है। Post half century without gains any gain in the happiness. क्या अमेरिकन लोग एक्चुअली खुश हैं? Are they actually living the American dream? American dream, is it only focused on technology? Is it only focused on growth? और is it actually happy? That is something that has to be. तो सीरियस कंसर्न्स यूएस में क्या है? एंजाइटी लेवल्स और अनसर्टेनिटी बहुत ज्यादा है बच्चों के अंदर। बच्चों के अंदर एंजाइटी बहुत ज्यादा है। बच्चे जो है स्ट्रेस और डिप्रेशन से होते हुए गुजर रहे हैं, एडल्ट्स भी डिप्रेशन से होते हुए गुजर रहे हैं, डिवोर्स रेट्स हाईएस्ट लेवल पे है। तो खुश नहीं हो आप। Social and economic inequalities have widened considerably. ये तो खैर पूरी दुनिया की प्रॉब्लम है। इनइक्वालिटी, फाइनेंशियल इनइक्वालिटी बढ़ती जा रही है। Social inequality, black lives matter, कि ब्लैक्स और व्हाइट्स के बीच में डिवाइड बहुत ज्यादा है, अमेरिकन और स्पेनिश लोगों के बीच में डिवाइड बहुत ज्यादा है। Social trust is in decline, कि आप किसी पे भरोसा ही नहीं करते। और confidence in government is at an all time low, confidence जो है वो कम है। तो basically they are not choosing the best government, they are choosing the least worst government. सबसे कम खराब सरकार जो है हम चूज कर रहे हैं। ये सच्चाई है हैप्पीनेस की अमेरिका में, जो कि टेक्नोलॉजिकली और अचीवमेंट्स में सबसे ऊपर है, सबसे आगे है। और कॉन्ट्रडिक्शन देखिए और हैप्पीनेस का आइडिया देखिए तीसरे लेवल पे जो गरीबी है। देखिए सबसे ज्यादा इनह्यूमन है कि आप अपने बच्चों को खाना नहीं खिला पा रहे, you are not able to feed your kid. आप अपनी फैमिली के लिए दो वक्त की रोटी अरेंज नहीं कर पा रहे हो, कितने शर्म की बात है, आप सड़क पे सोते हैं। ये इनह्यूमन नहीं है, ये इनह्यूमन है, ये मानवता के खिलाफ है। तो जब हम पॉवर्टी की बात करते हैं, poverty, anxiety, environmental degradation, unhappiness in the midst of great plenty should not be regarded as mere curiosities. ये चीज जितने लोग इससे होते हुए गुजर रहे हैं उनसे जाके पूछो क्या वो खुश बोलेंगे कि हम खुश हैं? <clears throat> They require urgent attention as we have entered a new phase of the world termed Anthropocene.
हम इस टाइप की दुनिया में पहुंच चुके हैं। अब ये क्या बला है, ये क्या चीज है, एंथ्रोपोसीन क्या है? एंथ्रो मतलब ह्यूमन, एंथ्रो का मतलब क्या है? ह्यूमन, और सीन का मतलब है न्यू, नया human as in a new geological epoch. It is a new epoch in which humanity through its technological prowess, technology और पॉपुलेशन 100 करोड़ से ऊपर की, has become the major driver of changes of Earth's physical systems, including climate, carbon cycle, nitrogen cycle, biodiversity. तो जो नया, जो नया इंसान है, और वो गिनती के कुछ लोग हैं, एक बिलियन तो वो कह रहे हैं, लेकिन एक बिलियन से कम ही होंगे, इतने लोग जो है वो पूरी दुनिया का कोर्स ऑल्टर कर रहे हैं। तो ये कोई बहुत अच्छी बात नहीं है, this is not very good. अगर इसी तरीके से चलता रहा mindlessly current economic trajectory, we risk undermining the earth's life support system, food supply, clean water, stable climate necessary for human health. और ये जो लोग हैं 100 करोड़ लोग, ये बाकी के 600 करोड़ लोगों के लिए पूरी दुनिया का कोर्स ऑल्टर कर देंगे। This is very unhealthy, ये बहुत ज्यादा अनहेल्दी है। तो ये भी एक आइडिया है हैप्पीनेस का कि हैप्पीनेस जो है वो सिर्फ हमें डेवलपमेंट में देखनी चाहिए या बाकी चीजों में भी देखनी चाहिए। उसके बाद देखिए higher house hold income, income ज्यादा होगी तो आपको तो डेफिनेटली खुशी मिलेगी, उस वो तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपको खुशी ना मिले। Higher per capita GNP signifies an improvement in life conditions, बिल्कुल ठीक है। लेकिन जो सोसाइटी इंपोवेरिश्ड है, जो बिलो पॉवर्टी लाइन है, जिसके पास बेसिक डिग्निफाइड लाइफ की बेसिक फैसिलिटीज नहीं है, the urge for material gain typically makes a lot of sense. इसके लिए बहुत जरूरी है कि मटेरियल गेन हो, कि रोटी कपड़ा मकान तो हो। Poor suffer from dire deprivations, की हेल्थ केयर नहीं है, शेल्टर नहीं है, पीने का पानी नहीं है, कपड़े नहीं है, पढ़ाई लिखाई तो दूर की बात है। तो इनकम जब राइज करती है बहुत लो लेवल से, तो ह्यूमन वेलबींग इंप्रूव करता है। तो पैसा यहां पे जरूरी हो जाता है, money becomes important. Therefore, the poor report a rising satisfaction with their lives as their meager incomes increase. जब उनकी इनकम थोड़ी थोड़ी इंप्रूव होती है, और दूसरी तरफ for most individuals basic deprivation have been vanquished. बहुत सारे लोगों के लिए ये चीज कंसर्न नहीं है क्योंकि उनको बेसिक्स मिल रहे हैं। There is enough food, shelter, clothing for enough one of them. So condition of affluence have created their own set of traps. जो एफ्लुएंट है उनको इन चीज की वैल्यू नहीं पता चलेगी। They will never get to know the value of what deprived society is going through. वो हैप्पीनेस किसी और चीज में, योगा में, मेडिटेशन में, इन सब चीजों में ढूंढते हैं। ये बेचारे हैप्पीनेस ढूंढने के कि हमारे पास कल की, कल का खाने का खाना हो, हमारे पास रहने के लिए घर हो या कम से कम छत हो, ये चीजें हैं। फिर higher average per capita income, per capita GNP USA का हाईएस्ट है, इंडिया का भी बढ़ रहा है। तो क्या इसका मतलब हर इंसान उतना पैसा कमा रहा है? नहीं, इसका मतलब इनइक्वालिटी बहुत ज्यादा है। Society did not become happier as it became richer. Society happy नहीं हुई, लेकिन वो रिच जरूर हो गई। तो कई सारे रीजंस है, जैसे हम एक दूसरे को, हम एक दूसरे के साथ अपने आप को कंपेयर करते हैं।
जनरली देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं, comparison leads to a lot of problems, unnecessary problems. आपको नहीं पता कि दूसरे की स्ट्रगल क्या है, दूसरा किन परिस्थितियों से होकर गुजरा है, तो कंपेयर करके अपनी लाइफ को मिजरेबल और जो दुखियारी जिंदगी है वो ना बनाए। और दूसरी चीज ध्यान रखें कि जिंदगी जो है वो सोशल मीडिया फोटोज नहीं है। इंस्टाग्राम, फेसबुक और मेटा की जितनी एप्स हैं उससे ना इंस्पायर हो लोगों की लाइफ को देखते हुए, बल्कि अपने ऊपर ध्यान दें, अपनी सेहत पे, अपने परिवार पे, अपनी पढ़ाई पे, अपने खाने पे, तो आपका ज्यादा भला होगा, आपका ज्यादा कल्याण होगा। फिर जो फायदे हैं have not even be have not been evenly shared. ये गवर्नमेंट पे डिपेंड करता है कि फायदे इवनली शेयर हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं। Insecurity, loss of social trust, declining confidence in government, insecurity बहुत ज्यादा है, सरकार पे भरोसा नहीं है। Individuals may experience an initial jump in happiness when their income rises. वो एक सडन स्पाइक होता है, जैसे शुगर स्पाइक होता है वैसे इनकम स्पाइक होता है, but then at least partly they return to the earlier position कि ठीक है यार बढ़ गई बढ़ गई, अब क्या करें। अब नेक्स्ट बताओ, नेक्स्ट क्या है। Income increase gives you happiness but for a short while. Longer while के लिए हैप्पीनेस इनकम के साथ साथ और भी चीजें आपको चाहिए। आपकी इनकम बहुत ज्यादा है लेकिन आप सेहतमंद नहीं हो, आपको डायबिटीज है, आपको कोलेस्ट्रॉल है, आपका बीपी हाई रहता है, तो एंजाइटी है, कौन ये, तो it doesn't give you happiness. आपको हैप्पीनेस कैसे हो सकती है? आप दस गोली खाते हो। रतन टाटा साहब ने बहुत अच्छी बात बोली थी, और ये जनरली मैं आपको बताना चाहता हूं, ये सिर्फ इससे रिलेटेड नहीं है। When you are young you should eat your food like medicines. आप खाने को दवाइयों की तरह खाएं जब आप जवान हैं, नहीं तो बुढ़ापे में when you are old you have to eat your medicines like food. आपको अपनी दवाइयां खाने की तरह खानी पड़ेंगी। तो आप इस तरीके से अपनी सेहत का ख्याल रखें और कंपैरिजन दूसरों से बंद करें। उसके बाद है higher income may raise happiness to some extent, बिल्कुल ठीक बात है। साइकोलॉजिस्ट को यह पता चला है कि high premium on higher incomes generally are less happy and more vulnerable to other psychological ills than individuals who do not crave higher incomes. तो जो इंडिविजुअल्स हायर इनकम क्रेव नहीं करते वो ज्यादा खुश माने गए हैं। फिर creation of new material wants through the incessant advertising, एक ये बहुत बड़ी मुसीबत है कि इंस्टाग्राम स्क्रोलिंग की तो आदत है ही हम लोगों की, स्क्रॉल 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 स्क्रॉल। अब वहां पे पुश एडवर्टाइजमेंट्स आते हैं, कंटेंट मार्केटिंग, परफॉर्मेंस मार्केटिंग, ये मार्केटिंग वो मार्केटिंग, इसको दबाओ, shop now shop now, sale खत्म होने वाली है, it ends today, twenty percent off, forty percent off, आपने ये नहीं लिया तो आप पीछे रह जाओगे। ये कांस्टेंट एडवर्टाइजमेंट हमें एक फोमो क्रिएट करता है और वो फोमो के जरिए हम हमारी इच्छा होती है हम और खरीदें। इस चक्कर में लोग ईएमआई पे वो चीजें खरीदने लगते हैं जिसकी उनको जरूरत नहीं है। आप समझ पा रहे हैं? वो तो सबसे बड़ा ट्रैप है, उसमें कभी मत फंसिएगा कि ईएमआई पे आप फोन खरीद रहे हो क्योंकि बिग बिलियन सेल लगी है। अरे आपको जरूरत है फोन की तो जरूर खरीदो, नहीं जरूरत है तो आप क्यों जबरदस्ती खरीद रहे हो क्योंकि सेल लगी है।
This is not the right approach. Advertising जो है वो 500 बिलियन लिखा है, इससे कहीं ज्यादा है। ऑनलाइन एडवर्टाइजिंग इससे बहुत बड़ा बिजनेस है। तो अभी जब ये फंडिंग विंटर आई तो गूगल का जो एडसेंस का रेवेन्यू है वो 80% से गिर गया, क्योंकि जितने स्टार्टअप्स गूगल में पैसा डालते थे उन सारे स्टार्टअप्स में गूगल ने, ने गूगल में या गूगल एड्स में पैसा खर्च करना बंद कर दिया। तो जाहिर सी बात है अगर गूगल में अगर एड, एड्स में पैसा नहीं खर्च करोगे तो उनका एड रेवेन्यू गिर जाएगा। This is what happened, ये अभी की न्यूज है। उसके बाद है law of diminishing marginal utility. ये एक इकोनॉमिक्स का कॉन्सेप्ट है, आपने डेफिनेटली पढ़ा होगा। Law of diminishing marginal utility का मतलब है कि हम सेम सेम चीज या सेम प्रोडक्ट कंज्यूम करते हैं, फिर दोबारा करते हैं, तिबारा करते हैं, चौबारा करते हैं, उसके बाद उसकी यूटिलिटी, उसका सेटिस्फैक्शन हमारे लिए कम होने लगता है। एनसीईआरटी में एक एग्जाम्पल दिया हुआ है जो ये कहता है कि जब हमें प्यास लगती है, हम पहला ग्लास पानी पीते हैं तो हमें सेटिस्फैक्शन मिलता है क्योंकि प्यास बुझती है। दूसरा ग्लास पानी पीते हैं तो कम सेटिस्फैक्शन मिलता है। तीसरे ग्लास पानी में और कम मिलता है। चौथा ग्लास पानी हमारा मन ही नहीं करता पीने का। इसको बोलते हैं डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी। इकोनॉमिक्स में इसको डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी कहा जाता है। तो इस कॉन्सेप्ट को एसोसिएट किया गया है कि एक गरीब इंसान जो पॉवर्टी रिडन है उसको सबसे ज्यादा सेटिस्फैक्शन मिलेगा क्योंकि वो बेचारा एक ही ग्लास पानी अफोर्ड कर सकता है। So gains are so this means that poor people benefit far more than rich people from an added dollar of income. एक डॉलर एक्स्ट्रा इनको मिलेगा, वो इनको इतनी ज्यादा खुशी देगा जो हमें नहीं दे सकता वो एक dollar. This is something that is given. Example देखिए, एक पुअर हाउस होल्ड जो हजार रुपए इनकम कमाता है उसको सौ रुपए और चाहिए ताकि वो अपना सेटिस्फैक्शन लेवल बढ़ा सके। दूसरी तरफ एक अमीर इंसान जो है वो दस लाख रुपए की इनकम कमाता है, they would need 1000 times more money, 1 lakh rupees to raise its well-being by the same one month, uh, by the same amount. इनको इसको सौ रुपए और चाहिए, इसको लाख रुपए और चाहिए, दस लाख वाले को लाख रुपए चाहिए। तो ये ज्यादा खुश हुआ ना, ये जल्दी खुश हो जाएगा, इसको खुश होने में बहुत टाइम लगेगा। So this is something which is done and this is a very very good example. और आखिरी चीज है, pursue GNP to the point of environmental ruin even when incremental gains in GNP are not increasing much. देखिए, जीएनपी इंक्रीज करना या ग्रोथ रेट बड़े बड़े बताना और फाइव ट्रिलियन और टेन ट्रिलियन और ये ट्रिलियन और वो ट्रिलियन, आप दस चीजें बताओगे, लेकिन आप जितना ग्रो कर रहे हो और उसकी अवज में आप एनवायरमेंटल डैमेज जितना कर रहे हो, क्या वो वर्थ इट है? आपकी ग्रोथ उतनी भी ज्यादा नहीं हो रही जितना आप एनवायरमेंट को डैमेज कर रहे हो। So should we crave for higher personal income at the cost of community and social trust? क्या हमें यह चीज करनी चाहिए कि ट्रस्ट, कम्युनिटी, कोऑपरेशन इसको हटाते हुए हम सिर्फ और सिर्फ फोकस कर रहे हैं अपनी इनकम बढ़ाने के लिए? इनकम कितने से बढ़ेगी? दस हजार, बीस हजार, पचास हजार। उसका डैमेज एनवायरमेंट पे कितना होगा अगले पचास साल तक?
तो क्या चीज ज्यादा जरूरी है यह हमें सोचना है। यह काम फिनलैंड नहीं करता। It has achieved excellence by fostering a spirit of community and equality in the schools. ये चीज फिनलैंड कर चुका है। तो इन सारी चीजों को मद्देनजर रखते हुए हमने आइडिया ऑफ हैप्पीनेस को रीइमेजिन करा है। ये सारे एग्जाम्पल्स हैं, ये सब एग्जाम्पल्स हैं, ये आपके एसे के पेपर में, एथिक्स के पेपर में और ऑब्वियसली economy के पेपर में, जीएस वन सोशल इश्यूज में, हर चीज में मैटर करेंगे। It will matter in everything. World Bank in its latest report, World Development Report, Mind, Society and Behaviour, इन्होंने बोला जो डेवलपमेंट पॉलिसीज है वो ज्यादा इफेक्टिव है when combined with insights into human behaviour. It further adds that policy decisions informed by behavioral economics, जो बिहेवियर मतलब बिहेवियर के बेसिस पे इकोनॉमिक्स है, can deliver impressive improvements in promoting development and wellbeing in society. कि ये डेवलपमेंट और वेलबींग को प्रमोट कर रहे हैं। वेलबींग को किस तरीके से प्रमोट कर रहा है, वेब, वेब, अगर आप इस रिपोर्ट की माने, भारत का एग्जाम्पल लेते हैं, ओपन डेफिकेशन 11% से कम हुई। ओडीएफ, बहुत सारे गांवों को ओडीएफ डिक्लेयर करा गया है, open defecation free. So community led total sanitation program was combined in some chosen villages with standard approach of subsidies of toilet construction. तो ये जो है, ये क्या है, वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट ने डेवलपमेंट पॉलिसी में लिखा है, दिस इज बिहेवियरल इकोनॉमिक्स। जो पैसा आपने टॉयलेट बनाने में खर्च करा वो बिहेवियर को चेंज कर रहा है लोगों को, बिहेवियरल इकोनॉमिक्स का पार्ट है। तो ह्यूमन बिहेवियर यहां पे चेंज हुआ है। अब इससे आपको नेशनल इनकम बढ़ती हुई नहीं दिखेगी, लेकिन सेटिस्फैक्शन और हैप्पीनेस, क्लीनलीनेस बढ़ती हुई दिखेगी। फिर है डिफॉल्ट जो लोन्स पे होता था वो कम हो गया है, become 3 times less with simple change in periodicity in micro finance. तो अब आप ये देखिए, इसकी वजह से जो है आप एक बेटर सोसाइटी में रह रहे हो। फिर boys from backward classes were just as good at solving puzzles as boys from upward classes. तो कास्ट आइडेंटिटी यहां पे कम हो रही है। अब ये चीज आपको नंबरों में नहीं दिखेगी ना, this will not be visible in national income, लेकिन ये चीज खुशी दे रही है और this thing is actually developing, ये डेवलपमेंट पे फोकस कर रही है और यही तरीका है, इसको कहा जाता है behavioural economics. This is termed as behavioural economics, जो कि बहुत जरूरी है अप्लाई करना और बहुत जरूरी है सामने लेकर आना। There is research in psychology and evolutionary biology. Morality, altruism, other regarding values are an innate part of human mind, even though the social setting in which a person lives can nurture or stunt these traits. So recent research ने दिखाया है few good human beings in society can give rise to dynamics through which we end up with an overall better society. आपको मैं सही बताऊं, चेंज लाने के लिए एक ही इंसान बहुत, एक ही इंसान बहुत है, और दुनिया जो है वो कुछ चंद अच्छे लोगों की वजह से चल रही है। वो गंदे गंदे इन द सेंस मतलब बहुत ज्यादा ग्रीडी, बहुत ज्यादा लालची लोगों के ऊपर दुनिया नहीं चल रही है, वो दुनिया नहीं चला पाएंगे।
So it's however important to recognize that much also depends on civil society, firms, farmers, ordinary citizens, सब पे डिपेंड करता है और यही नेशन की इकोनॉमिक प्रोग्रेस की तरफ जो है कंट्रीब्यूट करते हैं। तो इन सारी चीजों को देखते हुए जब बिहेवियर पे बात आती है तो एक कॉन्सेप्ट आपको मैं समझाता हूं, बड़ा अच्छा कॉन्सेप्ट है, that is called nudge and public policy. Nudge, nudge का मतलब होता है किसी को नज करो, नज करो कि भाई ये काम करो, ये अच्छा काम है। तो आपकी जो पॉलिसी है वो नज इकोनॉमिक्स पे बेस्ड है। नज का मतलब कोहनी मारना। Nudge policy gently steer people, कि लोगों को कोहनी मारते हैं, उनको ड्राइव करते हैं टुवर्ड्स डिजायरेबल बिहेवियर, कि ये बिहेवियर करिए तो आपका भला होगा, even while preserving the liberty to choose. So according to nudge theory, people need reminders and positive reinforcement to sustain socially desirable behavior. अब बार बार अगर सरकार बोलती है, नज करती है ना, टॉयलेट यूज करो, टॉयलेट यूज करो, टॉयलेट यूज करो, उससे आपका भला होगा। बैंक अकाउंट खोलो, बैंक अकाउंट खोलो, बैंक अकाउंट खोलो, उससे आपका भला होगा। उसको नज इकोनॉमिक्स कहते हैं। और ये एक्चुअली में फायदा लाती है क्योंकि ये लोगों का बिहेवियर जो है उसे चेंज करती है। It changes the behaviour of people. तो from Swachh Bharat to Sundar Bharat, give up LPG subsidy to think about the subsidy कि आपको जरूरत है या नहीं है। टैक्स कंप्लायंस बढ़ाओगे तो लोगों को ही भला मिलेगा, तो this tax makes difference to public services. ये सारी चीजें हो रही हैं और नज इकोनॉमिक्स के जरिए आप बहुत आगे बढ़ पाए हो। You have been able to move forward, you have been able to ascribe to things that actually matter. तो नज पॉलिसीज में people have inclination to go for default option in their actions. Changing the default can be very effective policy कि आपने इसको चेंज करा है। उसके बाद रिमाइंडर्स एंड रिपीटेड रीइंफोर्समेंट्स कि आपने रीइंफोर्स करके इस चीज को ठीक करा है। रीइंफोर्स का मतलब है बार बार लोगों को याद दिलाना। देखिए सीधी बात है, जैसे हमारे माता पिता हमें याद दिलाते रहते हैं, हमें पता सब कुछ है लेकिन फिर भी हमें याद दिलाना पड़ता है। आपके माता पिता बोलते होंगे कि बेटा कम बोला करो, ज्यादा मत बोला करो, बड़ों से कायदे से बात किया करो, छोटों को प्यार दिया करो, पढ़ाई करो, ठीक है। ये अब ये एक बार तो बोल नहीं रहे, आपको भी पता है वो ठीक बोल रहे हैं, लेकिन बार बार वो रीइंफोर्स करते रहते हैं ताकि हम भूल ना जाएं, आप और हम। मुझे भी बोलते हैं मेरे पेरेंट्स, सारे पेरेंट्स बोलते हैं। तो इस तरीके से जो रिफॉर्म्स होते हैं, जो रीइंफोर्समेंट्स होते हैं, वो हमारे बिहेवियर को चेंज करते हैं और एक दिशा में लेकर जाते हैं। तो नज पॉलिसी जो है, आप ये ध्यान रखें कि वो बिहेवियरल इकोनॉमिक्स के लिए बहुत जरूरी है और ये चीज जब तक फॉलो होगी या ये चीज फॉलो करना जरूरी है तो ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट, आपके और मेरे जैसे लोग जब तक है, मतलब ह्यूमंस है, तब तक ये चीज बहुत जरूरी रहेगी। तो यहां पे खत्म होता है हमारा सेकंड चैप्टर। आई होप आपको मजा आया होगा अटेंड करके। That would be all. अगर आपने पूरा वीडियो देखा है तो प्लीज मेरा चैनल जरूर सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करें, कमेंट करके बताएं कि आप और किन चीजों पे सीरीज देखना चाहते हैं। That would be all. Bye everyone, take care and all the best.